नमस्कार प्यारे साथियों, मैं धर्मेंद्र आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar विद Ankit में। मैं आशा करता हूं आप सभी बहुत मस्त, जबरदस्त, बेहतरीन, जिंदाबाद होंगे। तो बताएंगे आप सभी कैसे हैं। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक बहुत बढ़िया से प्रैक्टिस क्वेश्चंस जो हमने चीज़ें लास्ट क्लासेस में, दो लास्ट क्लासेस में पढ़ी हैं। तो एक बार सभी जल्दी से आ जाएंगे, क्लास से जुड़ जाएंगे। नहीं नहीं, बिल्कुल क्लास है, फटाफट से आ जाइए, क्लास से जुड़ जाइए। देखें कौन कौन आ गए हैं। एस भाटी आ गए हैं, कविता भाटी, दीपक गुज्जर और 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 दीपक आ गए हैं, उज्जवल आ गई हैं, उज्जवल आ गई हैं और सुमन गुप्ता आ गई हैं, प्रिया गुज्जर आ गई हैं। गुड मॉर्निंग जी। तो सभी जल्दी से आ जाएंगे, क्लास से जुड़ जाएंगे। राखी अदाना आ गई हैं, वंदना भारद्वाज आ गई हैं, कन्हैया राजभर प्रणाम जी, Ankur good morning, Ankur good morning, Brajesh boss hi hello जी ब्रजेश। तो बताएंगे एक बार बच्चे कि आप सभी का रिवीजन कैसा है, रिवीजन आप सभी का कैसा है, क्योंकि रिवीजन के बगैर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना, ये मान लीजिए कि आप बगैर तैयारी के युद्ध के मैदान में उतरने जैसा है। अगर बगैर तैयारी के युद्ध के मैदान में उतरने जैसा है तो फिर आपका घायल होना निश्चित है। और आपको पता है हमारा जो युद्ध होता है वो थोड़ा सा अच्छे लेवल का युद्ध होता है, तो जो तैयारी करके आते हैं वही थोड़े बहुत घायल हो जाते हैं, और जो नहीं तैयारी करके आते हैं उनकी तो बात ही अलग है। चलिए, तो मैं बगैर देरी के शुरू करता हूं और आपके सामने पहला क्वेश्चन रखता हूं। करेंगे सभी लोग इसका आंसर। क्वेश्चन है, वस्तु को गर्म करने पर उसके अणुओं की चाल, बताएंगे चाल बढ़ जाएगी, ऊर्जा कम हो जाएगी, भार बढ़ जाएगा, भार घट जाएगा। एक बार बताएंगे, अगर किसी वस्तु, किसी चीज की वस्तु, मतलब किसी वस्तु के अणुओं को ऊर्जा दी जाती है, अगर किसी वस्तु के अणुओं को गर्म करके ऊर्जा दी जाती है तो उसके अणुओं के साथ क्या होगा? फटाफट से आंसर करेंगे। ए आंसर कर रहे हैं, बहुत ही शानदार। किसने आंसर किया? रेनू, श्रीवंदना, शिव कुमार, उज्जवल, शिवम सिंह, सर सिंह, गेमर, पता नहीं कौन थे, गेमर जी थे कोई, तो इन्होंने आंसर किया है ए। क्या आंसर किया है? ए। बिल्कुल सही बात है, ए आंसर होगा बच्चे, बहुत सही आंसर है आप लोगों का कि उनकी चाल क्या होगी, बढ़ जाएगी वस्तुओं को गर्म करने पर। देखिए क्या होगा कि वस्तु के जो मॉलिक्यूल्स हैं, मैंने बताया था ये कितने तरह का मोशन करते हैं, तीन तरह का, ट्रांसलेशनल और उसके बाद वाइब्रेशनल और उसके बाद करते हैं आपका रोटेशनल। तीन तरह का, ट्रांसलेशनल, वाइब्रेशनल और रोटेशनल। तो तीनों तरह का जो सम होता है, मतलब जो जोड़ होता है, तीनों तरह के मोशन का जो जोड़ होता है वही क्या होता है, इनकी कुल ऊर्जा। तो ये ऊर्जा पाते ही ज्यादा फुदकने लगते हैं, आप कहें ट्रांसलेट ज्यादा होंगे, वाइब्रेट भी ज्यादा होंगे और रोटेट भी ज्यादा होंगे, तो इनकी ऊर्जा भी बहुत बढ़ जाएगी, इनकी ऊर्जा भी बहुत बढ़ जाएगी, तो चाल बढ़ जाएगी। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे आप लोग। किसी वस्तु का ताप किसका सूचक है? बताएंगे एक बार, किसी वस्तु का ताप किसका सूचक है? हमें जो वस्तु का ताप है वो क्या इंडिकेट करता है? ताप क्या इंडिकेट करता है? उसके अणुओं की कुल ऊर्जा, उसके अणुओं की औसत ऊर्जा, उसके अणुओं का कुल वेग, उसके अणुओं की औसत गतिज ऊर्जा। एक बार सभी जल्दी से इसका आंसर करेंगे। ए आंसर कर रहे हैं बच्चे, A, A. Shivam Singh D answer कर रहे हैं।
और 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 पारुल मीना ए आंसर कर रहे हैं, वंदना भारद्वाज डी आंसर कर रहे हैं, दिनेश निषाद ए आंसर कर रहे हैं। बच्चे ए नहीं होगा, आप देखिएगा कि जो ताप जो होता है ना, ताप, तापमान मुख्यतः किसको बढ़ाता है? जैसे ही अभी हमने पिछले क्वेश्चन में देखा, जैसे ही आप ताप दोगे तो उसके जो अणु होंगे वो क्या करना शुरू कर देंगे, मोशन करना शुरू कर देंगे। बताएंगे मोशन की वजह से कौन सी ऊर्जा होती है? किसी में उसकी गति के कारण जो ऊर्जा होती है उसको क्या बोलते हो आप? उसको बोलते हो औसत, यानी गतिज ऊर्जा बोलते हो। और औसत क्यों बोली जाती है? क्योंकि एक गैस में बहुत सारे अणु होते हैं, तो हर एक अणु की ऊर्जा लेते हैं हम और उनका योग कर लेते हैं और उनका औसत निकालते हैं। क्योंकि हर एक अणु की अलग अलग आप ऊर्जा नहीं कैलकुलेट करोगे तो क्या कर लेते हैं हम, एक औसत की बात कर लेते हैं। ठीक है, जहां डेटा बहुत ज्यादा होता है आपको भी पता है औसत लिया जाता है। तो अणुओं की संख्या अधिक होने के कारण हम क्या लेते हैं, यहां पर औसत लेते हैं। तो अतः इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, कि उसके अणुओं की औसत गतिज ऊर्जा का। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इसका आंसर करेंगे। Heat is a type of energy that can be converted into work. Who first gave direct proof of this? बताएंगे। ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है, ये आप सभी जानते हैं। ये किसने बताया था, इसका आंसर करिए तो मैं मानूं। ऊष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है जिसे कार्य में बदला जा सकता है, ये सबसे पहले किसने बताया? बच्चे नंबर डाल के एक बार आप लोग नंबर डाल के आंसर करेंगे, एक बार आप नंबर डाल के आंसर करेंगे। बच्चे कुछ लोग हाँ आंसर करेंगे आप पहले डी सी डी सी, वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया। ऐसे क्वेश्चनों में बड़ा आनंद की प्राप्ति होती है जब आपके आंसर मिक्स होते हैं, आप लेट जाते हैं, फैल जाते हैं बिल्कुल। पेपर में ऐसे ही क्वेश्चनों पर आपके कान गर्म होते हैं, पसीना आता है और आपको लगता है ये बहुत हार्ड पेपर है और इससे ज्यादा हार्ड क्या होगा, हाँ हमारा नसीब खराब है। तो क्या आंसर ऑप्शन होगा बच्चे इसका? करेक्ट आंसर ऑप्शन होगा रैमफोर्ड। इसका होगा रैमफोर्ड। सबसे पहले एक साइंटिस्ट हुए आपके रैमफोर्ड, सेल्सियस फ़ारेनहाइट मत लगाना, रैमफोर्ड साइंटिस्ट हुए जिन्होंने ये प्रिंसिपल दिया था कि ऊष्मा को कार्य में बदला जा सकता है। बताएंगे एक ऐसी जगह जहां ऊष्मा को कार्य में बदला जाता हो, एक मुझे ऐसी जगह बताएंगे जहां ऊष्मा को कार्य में बदला जाता हो। तो आप अगर देखें जो आपके थर्मल पावर प्लांट्स होते हैं, थर्मल पावर प्लांट्स होते हैं उनमें बॉयलर लगे होते हैं, बॉयलर में बहुत हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर होता है। ये बॉयलर होते हैं, बॉयलर, बॉयलर मतलब जो उबालते हैं पानी को, तो हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर पर पानी को उबालते हैं। इस पानी को यहां से ले जाकर इस, ये स्टीम बन जाएगी, फिर भाप बन जाएगी। भाप को कहाँ डाला जाता है? टरबाइन पे डाला जाता है। ये टरबाइन होते हैं। टरबाइन क्या करेगी? घूमेगी, और ये किससे अटैच होती है? जनरेटर से अटैच होती है। और जनरेटर को आपको पता है, अगर जनरेटर की शाफ्ट को घुमा दिया जाता है तो हमें कौन सी एनर्जी मिलती है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती है। अर्थात आपने ऊष्मा को किसमें बदल दिया? ऊष्मा को कार्य में बदल दिया। तो ऊष्मा को कार्य में कौन बदलता है? अगर आपसे कोई पूछ ले कि ऊष्मा को कार्य में कौन बदलता है, तो आप क्या बोलोगे? टरबाइन। क्या आंसर होगा इसका? टरबाइन होता है।
टरबाइन किसकी वजह से बदलता है? घूमने की वजह से बदलता है। बांधों में जो पानी इकट्ठा होता है उसको भी किस पे गिराया जाता है? टरबाइन पे ही गिराया जाता है। टरबाइन की शाफ्ट किससे अटैच होती है? जनरेटर की शाफ्ट से। यानी अब हमें जनरेटर में केमिकल एनर्जी यानी फ्यूल देने की जरूरत नहीं है, उसकी जो शाफ्ट है वो किससे घूमेगी? वो घूमेगी आपका टरबाइन, इससे, ये वाले टरबाइन की शाफ्ट से घूम जाएगी। बताएंगे आप सभी को समझ में आया? क्या आप सभी को समझ में आया? बच्चे देखो एक बात आप अच्छे से सुनिए ध्यान से, कुछ लोग बुक के लिए बहुत परेशान होते हैं। देखो इस, इस वाले एग्जाम के लिए अगर मान लो एग्जाम होता कोई आपका कांस्टेबल होता, ग्रुप डी होता, कुछ भी होता, तो मैं आपको दस बुक कम से कम बता देता, बहुत इजीली मार्केट में अवेलेबल है। लेकिन ये जो एग्जाम है आपका रेडियो ऑपरेटर का, इसमें एक तो सिलेबस जो हमें दिया गया है वो ट्वेल्थ का स्पेशली सिलेबस दिया गया है। अब हम ना तो ये मान सकते हैं कि ट्वेल्थ वाले क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि ट्वेल्थ वाले क्वेश्चन तो डेरिवेटिव होते हैं और काफी, काफी उनका लेवल अच्छा होता है। अब ना आप ये मानोगे कि बिल्कुल ही आसान क्वेश्चन आएंगे, ये बिल्कुल मत मान लेना कि बिल्कुल आसान आएंगे, जैसे डायरेक्ट क्वेश्चन आ गए कि वेग का मात्रक बताइए, त्वरण का मात्रक बताइए। अब हमें जो चीज मेंटेन करनी है इनके बीच की चीज मेंटेन करनी है, लेकिन मार्केट में कोई ऐसी बुक अवेलेबल नहीं है जो आपको बीच की चीज मेंटेन करा दे। इसके लिए मैं आपको सजेशन ये दूंगा कि आप थ्योरी तो क्लास नोट से ही पढ़िए, ठीक है, थ्योरी आप क्लास नोट से ही पढ़िए बच्चे। थ्योरी का तो एक वर्ड बाहर नहीं जाएगा, जहां तक मेरा मानना है थ्योरी का एक वर्ड बाहर नहीं जाएगा। बाकी आप क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए ऐसी कोई बुक ले लीजिए जिसमें रेलवे के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो, मतलब जितने सारे एग्जाम होते हो ना उन सबके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उनमें आ जाएं। दो तीन बुक को ही देख लीजिए, खाली क्वेश्चन प्रैक्टिस के लीजिए, थ्योरी वाली बुक मत लेना जिसमें थ्योरी हो। जैसे मान लीजिए आप रेलवे के कोई एग्जाम के ले लीजिए, उसके बाद आप जैसे यूपी पीसीएस में आते हैं, सीडीएस में आते हैं, इन सब का एयरफोर्स वाली मत लेना, उसका लेवल ज्यादा हो जाएगा, जेई नीट वाली मत लेना, समझ गए आप मेरी बात। तो बुक का बच्चे आपका ये वाला है। सर जी क्लास में तो थ्योरी बोला है तो यहाँ एम मॉक टेस्ट क्यों? थ्योरी की क्लास नहीं है, आप एक बार ध्यान से देखना, शायद क्वेश्चन प्रैक्टिस की ही क्लास है, है ना, ये क्वेश्चन प्रैक्टिस की क्लास है बच्चे, थ्योरी की क्लास नहीं है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, थ्योरी हम इसकी पढ़ चुके हैं, कल और परसों की क्लास में आप ध्यान से देखेंगे। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया? किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया? देखो आज के जमाने में ये चीजें बहुत आसान लगती होंगी कि सर ये क्या बात है, ये तो बहुत छोटी सी बात है, बट बच्चे जब चीजें खोजी नहीं गई थी और एक एक चीज एक एक चीज दर बदर आगे बढ़ रही थी तो उस टाइम पे बहुत बड़ी बातें हुआ करती थी, ठीक है। <clears throat> चलिएगा अब क्वेश्चन पे फोकस करेंगे। मैंने बुक का बता दिया, बुक का जो आगे पूछेगा सीधा ब्लॉक हो जाएगा, हमारे कंप्यूटर महोदय उसको ब्लॉक कर देंगे, इसलिए प्लीज कॉपी पेस्ट मत करना। किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था? बताएंगे एक बार इसका आंसर क्या होगा बच्चे, एक बार इसका आंसर बताएंगे, फोर्थ क्वेश्चन का आंसर, बहुत ही शानदार आंसर एसएससी एस्पिरेंट्स का और इनका नाम है सरसिंह। सरसिंह जी का बहुत अच्छा आंसर है, उज्जवल का बहुत अच्छा आंसर है। तो क्या आंसर होगा? Vivek Kumar C, very good. Davy, Davy scientist वो थे जिन्होंने बर्फ के दो टुकड़ों को आपस में घिसकर पिघला दिया था। अर्थात ये क्या सिद्ध करना चाहते थे? ये सिद्ध करना चाहते थे कि आप जो ऊर्जा देते हो, आप जो यांत्रिक ऊर्जा देते हो वो कौन सी ऊर्जा में बदलती है? ऊष्मीय ऊर्जा में बदलती है। यानी आपने यांत्रिक ऊर्जा दी, मैकेनिकल एनर्जी आप दे रहे हो, घिसने का मतलब क्या हो गया भाई? मैकेनिकल एनर्जी, आपकी मांसपेशियां इन्वॉल्व हैं, काम कर रही हैं। तो आपने यांत्रिक ऊर्जा दी और उसको कौन सी ऊर्जा में बदल दिया गया? ऊष्मीय ऊर्जा में बदल दिया गया। किसके द्वारा बताएंगे? यांत्रिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में किसके द्वारा बदला जाता है? घर्षण बल के द्वारा। आपकी सतहों के बीच अगर घर्षण बल जितना ज्यादा है तो उतनी ही यांत्रिक ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा में बदल जाएगी। कैसे आप अंदाजा लगा सकते हैं? जैसे देखिएगा कि आप नॉर्मल पहले हाथ ले लीजिए, जो भी आपके जैसे भी हैं, उनको घिसिएगा तो हाथ गर्म हो जाएंगे। फिर आप हाथ पे ऑयल लगा लो ज्यादा सा, आप घिसिएगा उतनी हीट नहीं मिलेगी क्योंकि हाथ पर लगने वाला फ्रिक्शन आपका कम हो चुका है। तो आपको बात समझ में आई होगी कि सर डेवी ने क्या प्रूफ करने की कोशिश की थी कि यांत्रिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में बदला जा सकता है। किसके थ्रू बदला जा सकता है? घर्षण बल के थ्रू बदला जा सकता है। ठीक है, बहुत शानदार दिव्या राणा, बहुत बेहतरीन आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे बच्चे। क्वेश्चन है, जब कभी कार्य ऊष्मा में बदलता है या ऊष्मा कार्य में बदलती है तो किए गए कार्य व उत्पन्न ऊष्मा का अनुपात एक स्थिरांक होता है जिसे ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यांक कहते हैं। इसका मान क्या होता है बताएंगे एक बार। उसने मतलब कुल मिला के आपसे एक कैलोरी की वैल्यू पूछी है और अलग-अलग मात्रकों में देके पूछी है। मैं हमेशा कहता हूं मात्रकों में आप परफेक्ट रहिएगा, मात्रकों में आप बिल्कुल परफेक्ट रहिएगा। बताएंगे जल्दी से क्या आंसर होगा। तो आंसर होगा इसका, देखिए एक बार अगर आप ध्यान से देखें बच्चे तो ये भी, अब देखो ये है किलो कैलोरी, नीचे किलो दे दिया है 4186, नीचे किलो है, किलो को अगर हटाओगे तो 10 की पावर 3 लगाओगे और यहां क्या लग जाएगा भाग, यानी आंसर आएगा 4.186 जूल पर कैलोरी। यही तो होती है 4.186 जूल पर कैलोरी, ये भी आंसर सही है। ये तो बिल्कुल स्टैंडर्ड फॉर्म में दे ही रखा है। क्या ये सही है? एक बार जरा देखेंगे, 4186 और एक अर्ग में, अब देखो हमें लेकर आना है अर्ग को जूल में, अर्ग को जूल में बदलना है तो एक जूल बराबर 10 की पावर 7 अर्ग होते हैं, मतलब इसकी जगह डायरेक्ट क्या रख दोगे, जूल रख दोगे और नीचे कैलोरी है ही है, तो ये भी सही है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑल। बहुत ही शानदार आंसर अपना बताओ जी का, प्रिया गुज्जर नहीं, एक बार आंसर देखेंगे। उज्जवल का आंसर ठीक है, राखी अदाना, शिव कुमार, कविता भाटी, ये ललित कहाँ है? ना ललित दिख रहा है आज और ना ही दीपक दिख रहे हैं, कहाँ गए हैं दोनों? राखी बिल्कुल आपका आंसर ठीक है, पारुल मीना बहुत ही बढ़िया आपका आंसर है, दिव्या चौहान थैंक यू, उपर्युक्त सभी, है ना। तो सारे सारे आप देखेंगे खाली यूनिट का खेल है। तो मैं हमेशा कहता हूं कि आप लोग ना यूनिट में बड़े परफेक्ट रहिए, क्योंकि यूनिट में अगर आप परफेक्ट हो तो बहुत सारे क्वेश्चंस आप ऐसे ही निकाल ले जाएंगे। बताएंगे क्वेश्चन, गर्मियों में ताप 46 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाने पर भी ऊंट गर्मी से राहत क्यों महसूस करता है? बताएंगे बच्चे एक बार इसका आंसर।
बताएंगे बच्चे इसका आंसर क्या होगा जल्दी से। क्वेश्चन नंबर सिक्स नंबर डाल के करेंगे कि रेगिस्तान में टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, फिर भी ऊंट राहत क्यों महसूस करता है? पहला, रेगिस्तानी पौधों की छाया में बैठकर। तो ये आप भले भांति जानते हैं कि रेगिस्तान में भयंकर पौधे होते हैं, कितने सारे पौधे रेगिस्तान में होते हैं, छाया की वजह से रुका नहीं जाता है किसी पे, है ना। ऐसा होगा क्या? रेगिस्तान में पौधे ही नहीं होते यार, वो होते हैं तो कंटीले वंटीले, उनकी कोई छाया नहीं होती है। आंसर होगा अपने शरीर में पानी का संचय करके। बहुत ही शानदार, जितना आप में दिमाग था आपने उतना लगा दिया, लेकिन ऐसा नहीं होगा। देखो पानी अगर शरीर में चला गया तो सोचिएगा पानी का टेम्परेचर आपकी बॉडी के टेम्परेचर के बराबर हो जाएगा, तो उस चीज का कोई भी यूज नहीं होगा। देखो उसने ऑप्शन ही ऐसा दिया था जो बच्चे फंसे, क्योंकि आपको पता है ऊंट पानी इकट्ठा कर लेता है अपनी बॉडी में, तो आपने बिल्कुल वही कर दिया होगा। बच्चे ऐसा नहीं होता है। क्या करेगा देखिएगा, आप क्या करो, जैसे मान लो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर 46 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ चुका है, ठीक है, एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर। अच्छा मुझे एक बात बताइए, आप कभी आपने ये फील किया है कि जब आप एसी में से बाहर निकलते हैं तो जितनी गर्मी है नहीं उससे भी ज्यादा आपको लगती है? बिल्कुल आपने फील किया होगा। ऐसा क्यों होता है समझिएगा कि जो गर्मी और सर्दी हमें फील होती है वो एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर की वजह से होती है, ठीक है। अब अगर एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर मान लीजिए बाहर है थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड, थर्टी डिग्री या थर्टी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड मान लो गर्मी के दिनों में, और आपकी बॉडी का टेम्परेचर है ट्वेंटी एट डिग्री सेंटीग्रेड, तो आपको थोड़ी बहुत गर्मी फील होगी। बट एसी में आने के बाद आपका टेम्परेचर था सिक्सटी डिग्री सेंटीग्रेड और सिक्सटीन से आप बाहर गए थर्टी फाइव में, तो बड़ा अंतर है। इसका मतलब तापमान का जितना अंतर होगा गर्मी आपको उतनी ही ज्यादा लगेगी। तो ऊंट क्या करता है, अपनी बॉडी के टेम्परेचर को बढ़ा लेता है। कहां तक? फोर्टी फोर्टी टू डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ा लेता है, तो करीब करीब वो कहां पहुंच जाता है, छियालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। फिर उसको गर्मी लगना बंद हो जाती है। उस गर्मी क्या है, एक तरह की ऊष्मा। ऊष्मा क्यों फ्लो होती है? ऊष्मा होती है ताप के अंतर के कारण। अगर ताप का अंतर ज्यादा है तो ज्यादा गर्मी लगेगी आपको, ताप का अंतर कम है तो गर्मी कम लगेगी। बोलो मेरी बात आपको समझ में आई है? तो क्या हो जाएगा, अपने शरीर का ताप बयालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ाकर। चलिए मेरा एक क्वेश्चन आपसे कि आदमी सर्दियों में ज्यादा तापमान पर, सर्दियों में ज्यादा तापमान पर कंफर्टेबल फील करेगा या गर्मियों में? बताएंगे एक बार। सर्दियों में, चलो मैं मान लेता हूं कि गर्मियों में आदमी 25 डिग्री पर कंफर्टेबल फील करता है, ठीक है। गर्मियों में 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर आदमी आरामदायक स्थिति महसूस करता है। तो सर्दियों में बताएंगे 25 डिग्री सेंटीग्रेड से कम पे करेगा या ज्यादा पे करेगा, एक बार बताएंगे। वंदना भारद्वाज, ये तो मशीन है, क्यों इसमें कोई पानी डाल के सोना निकल रहा है? बताएंगे वंदना, ये कैसी मशीन है? श्री राम कह रहे हैं बांके बिहारी लाल की जय बोलो। चलो भैया अगर इससे भी दो चार क्वेश्चन हो जाए तो हम बिल्कुल बांके बिहारी लाल जी की जय बोल देंगे। ज्यादा पे फील करेगा, है ना बच्चे? देखो यही आपकी दिक्कतें होती हैं। आपने कहा ज्यादा पे फील करेगा, अरे आप ऐसा सोच रहे हैं अब ये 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 क्या पूछ रहा है मास्टर यार सुबह सुबह, इसमें कौन सी बात है, ये कोई पूछने की बात है? अरे भैया कहते हो जो ठंड पड़ रही है भयंकर तो ज्यादा पे फील करेगा। सुनो, यहाँ टेम्परेचर है 35 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, यहाँ टेम्परेचर है 35 डिग्री सेंटीग्रेड, लेकिन सर्दियों के दिनों में तापमान खुद ही कम होता है बच्चे, सर्दियों के दिनों में तापमान खुद ही कम होता है। जब ताप, देखो यहाँ अंतर कितना है 10 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, 10 डिग्री सेंटीग्रेड। अब मान लो सर्दियों के दिनों में तापमान है 30 डिग्री सेंटीग्रेड, तो हम कितने पे कंफर्टेबल फील करेंगे, 10 डिग्री सेंटीग्रेड के अंतर पे ही फील करेंगे, तो 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे हम कंफर्टेबल फील करेंगे। आप एटमॉस्फेयर को क्यों भूल जाते हो, वातावरण को क्यों भूल जाते हो? बॉडी के अंदर जो भी चलता है वो एटमॉस्फेयर के रिलेटिव चलता है, समझ गए? बाहर एटमॉस्फेयर है और अंदर आपकी बॉडी का टेम्परेचर है। तो सर्दियों में आप कम तापमान पर अच्छा महसूस करते हैं। ये बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे आप। जरा जरा सी बातों पे लेट जाते हो, फैल जाते हो, फंस जाते हो। एक क्वेश्चन देखेंगे, बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक। कल ही बताया था कि बर्फ के दो टुकड़ों को अगर आपस में दबाया जाता है तो वो चिपक जाते हैं, क्योंकि उनका जो तापमान है वो क्या होता है बताएँगे, बताएँगे जल्दी से, क्या आंसर होगा इसका? बी कह रहे हैं बढ़ जाएगा, बहुत ही बढ़िया, गलनांक बढ़ जाएगा, उसका गलनांक बढ़ जाता है। वेरी गुड, बच्चों ने कहा उसका गलनांक बढ़ जाता है, यानी कि जो बर्फ पहले 10 डिग्री सेंटीग्रेड पे बदल रही थी अब वो 50 डिग्री सेंटीग्रेड पे गलेगी। अरे भाई तुम कहाँ के प्राणी हो यार, हैं? मंगल ग्रह के एलियन भी मैंने देखे हैं, मेरी क्लास में आए थे कभी पहले, वो भी ऐसे नहीं थे यार जैसे तुम हो, तुम किसी ज्यादा खतरनाक ग्रह के हो। मैंने बताया था जब भगवान अपनी रचना से बोर हो जाते हैं तो मेंटोस खाते हैं और फिर उत्पत्ति होती है आप जैसे प्राणियों की। उस समय पर पूरी पृथ्वी में हर्ष का माहौल होता है, पूरा ब्रह्मांड हर्ष से बिल्कुल उत्सुक हो जाता है, सब नर देवता किन्नर गंधर्व सब फूलों की बारिश करते हैं। उस टाइम पर आप लोगों का जन्म होता है। अरे कल ही बताया था यार घट जाएगा घट जाएगा, ये बढ़ा काहे को रहे हो भाई? गलनांक घट जाता है। क्या हो जाता है बच्चे? गलनांक घट जाता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, जरा जरा से क्वेश्चनों का भी आंसर गलत करते हो तो बाकी अच्छे क्वेश्चनों पे क्या होगा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, गैस तापमापी द्रव तापमापियों की तुलना में ज्यादा संवेदी होते हैं, क्योंकि, क्योंकि बताएँगे जो गैस, देखो दो तरह के थर्मोमीटर्स होते हैं, एक तो जिनमें गैस भरी होती है और एक जिनमें लिक्विड भरा होता है। तो लिक्विड वाला आपने देखा है नॉर्मल टेम्परेचर जो होता है, आप डॉक्टर के पास जाते हो और आपके आ करके मुँह में लगा देता है उसको, तो वो किस पे काम करता है? वो पारे वाले प्रिंसिपल पर काम करता है, यानी उसमें द्रव भरा होता है। अब कुछ में गैस भी भरी होती है, तो गैस वाले ज्यादा संवेदी होते हैं, है ना। आपको संवेदी ही नहीं पता होगा, बस तुक्का मानना शुरू कर दिया हो। संवेदी का मतलब ना तो मुझे बता दीजिए जरा क्या होता है। संवेदी का मतलब होता है कि अगर तापमान में थोड़ा सा भी परिवर्तन हो तो वो उसको नाप सके, है ना। ऐसा नहीं है कि तुम्हारी बॉडी का चल रहा है 84 तो ताप टेम्परेचर ने बता, टेम्परेचर स्केल ने बता दिया 84 है भैया, और 85 हुआ तब भी क्या कर रहा है 84 है यार, छोड़ो इसको, एक एक को कौन नापेगा, वो नाप ही नहीं पा रहा है। तो जो कम तापमान के अंतर को भी नाप ले उसको बोला जाता है संवेदी। तो संवेदी कब होगा? देखिए सुनिए मेरी बात, जैसे मान लो यहाँ का तापमान नापना है, ठीक है, ये गैस फ्लो हो रही है, गैस फ्लो हो रही है, मुझे <coughs> तापमान नापना है, मैं दो टेम्परेचर लाया, एक में लिक्विड भरा हुआ है और एक में भरी हुई है गैसेस, ठीक है, गैसेस। तो क्या होगा कि जो गैसेस होंगी वो जल्दी इसको पकड़ लेंगी, लेकिन ये जो वो होगा मतलब गैसेस का जो प्रसार होगा, आप तो रीडिंग देखते हो ना, गैसेस का जो प्रसार होगा वो जल्दी हो जाएगा, लेकिन लिक्विड का फैलना, लिक्विड इतनी जल्दी नहीं फैलेगा। नहीं फैलेगा तो हो सकता है टेम्परेचर अगर यहां बढ़े तो यहीं की यहीं रह जाए। बात आपको समझ में आई है? इसलिए गैस का प्रसार अधिक होता है, अतः गैस वाले जो थर्मोमीटर होते हैं वो ज्यादा संवेदनशील होते हैं। एक बार जरा बताएंगे थम्स अप करके, क्या ये समझ में आया आपको क्यों ऐसा होता है? रटने की बिल्कुल जरूरत नहीं होती है। तो गैस का प्रसार गुणांक अधिक होता है, गैस का कोएफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन ज्यादा होता है। बताएंगे एक बार सभी जल्दी से, ये क्वेश्चन क्या आपको समझ में आया? बताएंगे सर जल्दी से। चलो बहुत ही शानदार, तो बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन का आंसर करेंगे। ताप युग्म तापमापी थर्मोकपल थर्मोमीटर किस सिद्धांत पर आधारित है? थर्मोकपल थर्मोमीटर, ताप युग्म तापमापी। मैं एक बार आपको ताप युग्म तापमापी के दर्शन करवाई देता हूं, बच्चे देखेंगे ताप युग्म तापमापी। आपने बहुत दिनों से दर्शन भी नहीं किए कुछ चीजों के, है ना? अरे मैं कह रहा हूं मतलब इमेजेस के, ये देखेंगे एक बार। ये होती है आपकी ताप युग्म तापमापी। ताप युग्म तापमापी में क्या होता है कि इसमें दो वायर लगे होते हैं, मतलब दो सिरे होते हैं, एक सिरा इधर होगा और दूसरा सिरा इधर होगा, ठीक है। अब ये काम कैसे करता है? ये काम करता है, ध्यान से सुनेंगे मेरी बात को। जैसे मान लीजिए आपको किसी चीज का तापमान नापना है, मान लो ये, ये एक ये बॉक्स है, मुझे इसका तापमान नापना है, टुकड़ा है कोई भी लोहे का टुकड़ा मान लो, तो इसके इस वाले सिरे को यहां लगाएंगे, इस वाले सिरे को इससे जोड़ देंगे और इस वाले सिरे को यहां पे लगा देंगे, है ना। अब क्या होगा, अब अगर यहां पे तापमान का अंतर है, यहां पे तापमान है इसमें, तो क्या होगा, तापमान फ्लो होना शुरू होगा। और जब जैसे ही हीट फ्लो होनी शुरू होगी, जैसे ही हीट फ्लो होनी शुरू होगी, तो सर सीबैक ने क्या बताया था कि अगर इस मटेरियल को हीट मिलेगी, अगर इस मटेरियल को हीट मिलेगी तो यहां पे क्या बन जाएगा, वोल्टेज बन जाएगा। क्या बन जाएगा, वोल्टेज बन जाएगा। तो याद रखेंगे सीबैक इफेक्ट क्या होता है। सीबैक इफेक्ट होता है कि अगर वोल्टेज, अगर टेम्परेचर का डिफरेंस है तो टेम्परेचर का जो डिफरेंस है यानी तापमान का जो अंतर है वो ऊष्मा, वो वोल्टेज को उत्पन्न करता है। किसको उत्पन्न करेगा, वोल्टेज को उत्पन्न करता है। ये होता है सीबैक इफेक्ट। तो ये आप सभी जानते हैं कि सीबैक इफेक्ट पे काम करता है, बट मैं उम्मीद करूंगा आज आपने सीबैक इफेक्ट को सीखा भी होगा कि सीबैक इफेक्ट ये होता है। तो किस पे काम करती है बच्चे, ये सीबैक इफेक्ट पर काम करती है, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। पोल्टियर पे नहीं करती है बच्चे, सीबैक इफेक्ट पे करती है। नेक्स्ट, अत्याधिक ऊंचे तापों की माप किसके द्वारा की जाती है? बताएंगे एक बार मुझे। जो बहुत ही हाई टेम्परेचर्स होते हैं उनकी, उनकी हम किससे माप करते हैं? देखो सुनो, हाई टेम्परेचर्स में क्या दिक्कत होती है? हाई टेम्परेचर्स में दिक्कत होती है, हाई टेम्परेचर्स में क्या दिक्कत होती है कि आप अगर डायरेक्टली कोई चीज उन पर अटैच करोगे, जैसे मान लीजिए ये है, इसका टेम्परेचर है मान लो 3000 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अगर आप कुछ इस पे लगाओगे डायरेक्टली तो सब पिघल जाएगा। भाई आप जैसे मान लो थर्मोमीटर लेके जाओगे तो उसका ग्लास टूट जाएगा, या आप कोई लोहे प्लास्टिक स्टील वाली कोई चीज लेके जाइए वो पिघल जाएगी। अब अगर वो पिघल जाएगी तो हम क्या करें, हम एक ऐसी, ऐसा काम करते हैं कि जो इससे गैसेस निकल रही हैं, क्योंकि ये गर्म है तो इससे क्या निकलेंगी, गैसेस निकलेंगी, ताकि वो इन गैसेस को पढ़ सके। अब ये गैसेस किस फॉर्म में निकलती हैं बताइए जरा, आपको कौन सा मोड लग रहा है हीट ट्रांसफर का, कंडक्शन, कन्वेक्शन या रेडिएशन, संवहन, संवहन या फिर आपका चालन या विकिरण। मेरे हिसाब से तो अगर ऊष्मा ऐसे निकलती है तो कैसा है ये, विकिरण है। कैसा है, विकिरण है, विकिरण। देखो अगर आप डायरेक्ट रट्टा मारते हो तो भूल जाओगे, थोड़ा सा उसके बारे में पढ़ो भी कि क्या होता है। तो विकिरण वाला शब्द किसमें आ रहा है, एक बार आप देखेंगे पूर्ण विकिरण उत्तापमापी में आ रहा है। तो किस प्रिंसिपल पे काम करता है, पूर्ण विकिरण उत्तापमापी पे। मैं उम्मीद करूंगा आपको आज ये भी समझ में आ रहा होगा ये होते क्या हैं, रट तो आपने पहले लिया होगा तो आपको आसानी होगी याद रखने में। ठीक है, चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पूर्ण विकिरण उत्तापमापी किस सिद्धांत पर काम करती है? मैं आपको एक बार पूर्ण विकिरण उत्तापमापी भी दिखाई देता हूं, हालांकि इसमें कुछ समझ में तो नहीं आएगा। आपने देखा होगा जो आजकल कोरोना के जो टेम्परेचर्स मापे जाते हैं वो देखता होगा ना आपने, आपको आता होगा माथे पे लगा देता होगा और टेम्परेचर आपका नप जाता है। तो कैसे काम करता है, आपकी बॉडी से जो हीट निकल रही है, हर एक आदमी हीट रिलीज करता है चलते टाइम, तो उस हीट को ये नाप लेता है। ठीक है, ये होता है आपका पूर्ण विकिरण उत्तापमापी। डेली देखते होगे लेकिन पता नहीं था, अभी पता लग गया आपको। मुझे बताएंगे ये किस सिद्धांत पर काम करती है, पूर्ण विकिरण उत्तापमापी किस सिद्धांत पर काम करती है? आ जाओ भाई, कहां नाराज हो गए। ये है आपका पूर्ण विकिरण उत्तापमापी किस सिद्धांत पर कार्य करती है, एक बार सभी लोग इसका आंसर करेंगे। पूर्ण विकिरण उत्तापमापी, तो समझिए आपके रेडिएशन से टेम्परेचर को नापा जा रहा है, रेडिएशन से टेम्परेचर को नापा जा रहा है। पारुल मीना बफर नहीं हो रहा है, एक बार आप चेक करेंगे। उज्जवल तोमर, स्टीफन, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। उज्जवल तोमर, अंजलि धारीवाल, स्टीफन। सर स्टीफन के नियम पर यह काम करता है। क्या होता है सर स्टीफन का नियम? सर स्टीफन ने बताया कि अगर किसी बॉडी से कोई विकिरण निकल रहा है, देखिए विकिरण का मतलब रेडिएशन, रेडिएशन का मतलब क्या होगा, टेम्परेचर, रेडिएशन का मतलब क्या होगा बच्चे, टेम्परेचर होगा। टेम्परेचर अगर निकल रहा है तो निकलने वाला जो टेम्परेचर है, मतलब जो हीट है, इससे प्रोड्यूस होने वाली हीट जो है वो टेम्परेचर की पावर चार के अनुक्रमानुपाती होती है। यही है स्टीफन बोल्ट्जमैन का रूल, नियम। और स्टीफन बोल्ट्जमैन के रूल के बाद इनका एक नियतांक भी दिया गया था जिसको बोला जाता है स्टीफन स्टीफन बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, उसको नियतांक का नाम भी बोला जाता है। ठीक है, तो ये होता है सर स्टीफन बोल्ट्जमैन का नियम। यहां से भी क्वेश्चन आता है कि विकिरण बताइए तापमान की दर के कितना, कौन सी घात के अनुक्रमानुपाती होता है, तो याद रखेंगे चतुर्थ घात के अनुक्रमानुपाती होता है, फोर्थ पावर के। अच्छा, अब मुझे आप बताएंगे, अब मुझे आप बताएंगे कि सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा ताप का जो, सबसे ज्यादा ऊष्मा का जो आदान प्रदान होता है वो किसमें होता है? चालन, संवहन या विकिरण? कंडक्शन, कन्वेक्शन या रेडिएशन में? ये तीन मोड होते हैं ना हीट के, तो सब में सबसे ज्यादा किसमें ऊष्मा का चालन होता है? कंडक्शन, कन्वेक्शन या रेडिएशन? बताइए एक बार, बताएंगे सभी जल्दी से मुझे। <clears throat> Chaudhary साहब कहाँ की ढपली कहाँ का राग यार है, चल क्या रहा है, तुम बता क्या रहे हो, इस पे ध्यान दो। बताइए सबसे ज्यादा हीट का फ्लो किसमें होता है? दिनेश निषाद कह रहे हैं संवहन का। दिनेश जी संवहन में नहीं होता है। आप देखिएगा तापमान की पावर चार है, तापमान की पावर चार, यानी अगर दो डिग्री सेंटीग्रेड भी आपको मिलेगा तो सोलह गुना उसका हीट का फ्लो होगा। तो सबसे ज्यादा रेडिएशन में होता है क्योंकि तापमान की पावर कितनी है? चार है। समझ गए, समझ गए, याद रखेंगे ना, सबसे ज्यादा रेडिएशन में ही होता है क्योंकि तापमान की पावर क्या है? चार। पावर सबसे ज्यादा है ना टेम्परेचर की। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दूर की वस्तुओं जैसे सूर्य आदि का ताप किस तापमापी के द्वारा मापा जाता है? By which thermometer is the temperature of distant items like sun etc. बताएंगे एक बार, जो बहुत दूर की वस्तुएं हैं जैसे सूर्य आदि हो गए, उनका तापमान किसके द्वारा नापा जाता है? तो बच्चे मैं फिर कहता हूं कि जहां आप मेटल से टच ना कर सकें वहां पे हमेशा रेडिएशन वाली चीजें आप लेकर आएंगे, ठीक है। जहां पे आप मेटल से टच ना कर सकें, धातु से किसी चीज को ना छुपा सकें अत्यधिक तापमान होने के कारण, या वो बहुत दूर हैं, अगर बहुत दूर हैं तो आप टच कैसे कराओगे, नहीं कराओगे, तो किससे नापा जाता है? बहुत ही शानदार आपके आंसर, टारगेट जी, श्रीराम, अनमोल वचन, राखी अदाना और, और, और आजाद सिंह, वंदना भारद्वाज, बहुत बढ़िया आपके आंसर है। इंजी, इंजी, ओ, अरे इंजीनियर जी भी हैं, इंजीनियर सिंपी कटियार, बहुत ही शानदार आपके आंसर। पूर्ण विकिरण उत्तापमापी के द्वारा नापा जाता है। By full radiation by the, by the ये होगा यार आपका radiation pyrometer, full radiation by radiation pyrometer लिख लेना इसे। देखिए केवल आंसर करने से मतलब नहीं है, आप इनके साथ के थोड़े से लॉजिक भी अपनी नोटबुक में जरूर लिख लेना, जो जो चीजें मैं बता रहा हूं, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं क्वेश्चन बन के सामने आपके जरूर आ जाएंगे, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट, ठंडे देशों में पारा के स्थान पर अल्कोहल की तापमान, तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है। देखिए क्या होता है कि नॉर्मली आप जो टेम्परेचर यूज करते हैं, टेम्परेचर स्केल यानी तापमापी जो यूज करते हैं, उसमें पारा भरा होता है। अब जहां जगह ठंडी होती है बहुत, तो पारे के जमने के खतरे बहुत हो जाते हैं, क्योंकि पारा जम जाता है कम तापमान पर। तो कौन सी ऐसी चीज है जो कम तापमान पर जमे ना, अर्थात पारे से भी कम जिसका जमने का बिंदु हो, बताएंगे सभी जल्दी से। हाँ जी हाँ, अमोल चवन जी बिल्कुल, महाराष्ट्र से प्रणाम, आपका प्रणाम स्वीकार है, भगवान आपको सदैव खुश रखें, क्योंकि वो जमता नहीं है। श्री राम बिल्कुल बढ़िया, यानी कि उसका जो जमने का बिंदु है वो पारे से भी नीचे होता है, तो अल्कोहल का द्रवांक जो है वो निम्नतर होता है, ठीक है। The fluid of alcohol is low, नहीं, the The freezing point, ऐसे लिखना, the freezing point, the freezing point of alcohol is low, ठीक है। फ्रीजिंग पॉइंट अल्कोहल का बहुत ही कम होता है, मतलब वो जमेगा नहीं, ठीक है। अच्छा मुझे बताइए कि जो स्पेस में हम ईंधन लेके जाते हैं, जो हम स्पेस में यानी अंतरिक्ष में जो हम ईंधन लेके जाते हैं उसका क्या नाम होता है और कौन सा ईंधन हम लेके जाते हैं, एक बार मुझे बताएंगे। स्पेस में जो हम ईंधन लेके जाते हैं, क्योंकि उस ईंधन को हमें बहुत ही ज्यादा ठंडा करना होता है, अगर गर्म लेके गए तो ब्लास्ट हो जाएगा, बहुत ही ज्यादा ठंडा करना होता है, तो क्या नाम होता है उस ईंधन का, एक बार सभी मुझे बताएंगे जल्दी से कमेंट सेक्शन में आंसर करके। नेक्स्ट है आपका, इसका आंसर करिएगा। अरे भाई राहुल यादव, वो मेरी इंग्लिश नहीं होती है, वो ट्रांसलेटेड होती है गूगल से, ठीक है। हिंदी से हमारे जो टाइपिस्ट हैं हिंदी से इंग्लिश को ट्रांसलेट कर देते हैं, आपको बता दी जाती हैं जो भी करेक्शन वाली चीजें होती हैं, ठीक है। तो बिल्कुल भी ऐसा मत सोचिएगा कि वो मेरी इंग्लिश होती है, आपने एक दिन और भी पहले कहा था। <clears throat> बताएंगे बच्चे एक बार इसका आंसर। नहीं, ईथेन नहीं होता है, देखिए पहले तो क्रायोजेनिक होते हैं, वो फ्लूइड क्या होते हैं, क्रायोजेनिक होते हैं, ठीक है, क्रायोजेनिक फ्लूइड्स होते हैं। क्रायोजेनिक फ्लूइड्स आपके कहां ले जाए जाते हैं, क्रायोजेनिक फ्लूइड्स आपके स्पेस में ले जाए जाते हैं, स्पेस शटल्स जो होती हैं उनमें क्रायोजेनिक फ्लूइड्स आप लेकर जाते हैं, ठीक है। आगे आप देखेंगे इसका आंसर हो जाएगा विकिरण पायरोमीटर से कितना तापक्रम नापा जाता है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि बहुत हाई टेम्परेचर जहां आपको नापना हो वहां पे आप इसको यूज करते हैं, विकिरण पायरोमीटर 8000 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर आप इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। चलिए बहुत ही शानदार आप सभी लोगों के आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि थर्मोकपल ताप युग्मक द्वारा बनाया जाता है। बताएंगे एक बार, थर्मोकपल कैसी धातुओं के द्वारा बनाया जाता है। जैसा कि मैंने दिखाया था आपको कि जो थर्मोकपल होते हैं उसके दो सिरे होते हैं, दोनों में अलग-अलग तरह की धातुएं लगी होती हैं, दो सिरे होते हैं और दोनों में अलग-अलग तरह की धातुएं लगी होती हैं। तो बताएंगे मुझे कि वो धातुएं कैसी होती हैं, क्या समान होती हैं या अलग-अलग होती हैं। बताएंगे सभी जल्दी से इसका आंसर। नंबर डाल के करेंगे बच्चे, नंबर डाल के एक बार, एक बार सभी जल्दी से आंसर करेंगे। जय यादव कह रहे हैं C, two non inducing metals, बहुत बढ़िया। दो असदृश धातु, असदृश का मतलब हो जाएगा असमान, तो असमान होती हैं, बहुत ही शानदार आप सभी का आंसर है। असमान क्यों होती हैं? देखिए असमान इसलिए होती हैं कि जैसे मान लीजिए ये आपका रेडिएशन ओ, थर्मोकपल है, तो थर्मोकपल में अगर समान तापमान लोगे तो समान तापमान पर कोई भी वोल्टेज जनरेट नहीं होगा।
समान तापमान पर कोई भी विभव उत्पन्न नहीं होगा। ताप का अंतर देखिए, अगर दो मेटल है, दोनों को ही समान हीट मिली तो ताप का अंतर ही नहीं बनेगा। ताप का अंतर जब तक नहीं बनेगा तब तक विभव का भी अंतर नहीं बनेगा, और जब तक विभव का अंतर नहीं बनेगा करंट नहीं बनेगा, और अगर करंट नहीं बनेगा तो आप उसे नाप नहीं पाएंगे, और नाप नहीं पाएंगे तो पता आपको नहीं चलेगा। इसलिए क्या बनाए जाते हैं अलग अलग, ताकि इसमें कुछ अलग वोल्टेज हो, इसमें कुछ अलग, और उन वोल्टेज के डिफरेंस से ही हम क्या बता सकें कि कितना तापमान है। ठीक है, मैं उम्मीद करूंगा ये आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट चलते हैं, सूर्य का ताप मापा जाता है, बताएंगे एक बार, तो इसका आंसर आप बहुत इजीली कर देंगे। सूर्य का ताप किससे नापा जाता है, तो ये तो हो जाएगा, अभी बताया आपको पायरोमीटर के द्वारा। ठीक है, बहुत हाई टेम्परेचर पायरोमीटर पे ज्यादा समय नहीं लगाएंगे। अच्छा क्वेश्चन करेंगे, जब कुछ पानी का लगातार मंथन किया जाता है, देखिए मंथन क्या होता है, जैसे पानी आप ले लीजिए और जैसे आपने देखा होगा कि मठा वगैरह का मंथन किया जाता है, तो उसी प्रकार से आपको बहुत देर तक हिलाते रहिए, तो क्या होता है, उसका ताप क्यों बढ़ जाता है, बताएंगे एक बार। पानी को अगर आप बहुत देर तक रख के और उसको घुमाते रहेंगे घुमाते रहेंगे तो पानी का ना टेम्परेचर हल्का सा बढ़ जाएगा। बताएंगे क्यों बढ़ जाएगा, 17 का नंबर डाल के आंसर करेंगे, बताइए एक बार। 17 का सी उज्जवल आंसर कर रही हैं, क्योंकि यांत्रिक ऊर्जा का रूपांतरण ऊष्मीय ऊर्जा में हो जाता है। बहुत ही शानदार आपका आंसर है। अच्छा ठीक है, ये बात आपको समझ में आती है, यांत्रिक ऊर्जा का रूपांतरण ऊष्मीय ऊर्जा में हो जाता है। ये कहां से पता लगता है हमें एक बार बताएंगे, क्या इसको रिप्रेजेंट करने वाला कोई इक्वेशन है, एक बार मुझे बताएंगे क्या इसको रिप्रेजेंट करने वाली कोई इक्वेशन है? हाँ बिल्कुल है। कौन सा? थर्मोडायनामिक्स का फर्स्ट लॉ, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम। एक बार देख लेंगे, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम, प्रथम नियम, first law of thermodynamics. तो बच्चे first law of thermodynamics क्या कहता है आपसे कि डी क्यू बराबर D U plus D W, D Q बराबर D U plus D W. ये है, ये है ऊष्मा का अंतर, ये है कार्य का अंतर, और ये है इसकी आंतरिक ऊर्जा। आंतरिक ऊर्जा के बारे में मैं आपको बता चुका हूं, जो मॉलिक्यूल्स की ऊर्जा होती है, जो मॉलिक्यूल्स के खुद के पास एक एनर्जी होती है, उसको आंतरिक ऊर्जा बोला जाता है। अब जरा आप देखेंगे कि अगर आप किसी सिस्टम पर, किसी निकाय पर कोई कार्य करते हैं तो सारा कार्य कहां स्टोर हो जाएगा, work as a heat store हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया उज्जवल, डेल्टा एच बराबर delta U plus delta W. हाँ ठीक है, इसको एच बोल दीजिए चाहे आप क्यू बोल दीजिए, वो सही है, लेकिन जनरली थर्मोडायनामिक्स में एच किसी दूसरी चीज के लिए रिजर्व होता है जिसको इंथैल्पी बोलते हैं, तो एच नहीं बोल सकते आप, ज्यादातर क्यू ही लिया जाता है। ठीक है बच्चे, तो कहां से लिया जाएगा, फर्स्ट लॉ से, इसलिए एच मत बोलना क्यू, क्योंकि एच बोलते ही कुछ और हो जाएगा वो। बताऊंगा मैं अभी क्या होता है इंथैल्पी भी। नेक्स्ट एक बार आप देखेंगे क्या है, वाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो सकता है, बताइए सभी लोग। वाष्प इंजन में जलते हुए, वाष्प इंजन में उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो सकता है? बताएंगे एक बार। वाष्प इंजन क्या होता है? जो आपका बॉइलिंग वाटर होता है। मैंने बताया था वेपर इंजन जो होते हैं, जहां पर जैसे जो स्टीम इंजन होते थे, जेम्स वॉट सर ने जो बनाए थे, पहले की ट्रेन किस पर चलती थी? स्टीम पर चलती थी। तो स्टीम का टेम्परेचर, उबलते हुए जल का तापमान किस कारण से उच्च हो सकता है? अगर आप ध्यान दें तो मैंने इसका आंसर काफी पहले आपको बता दिया था, क्योंकि बॉयलर के अंदर क्या होता है? हाई प्रेशर होता है। बहुत ही बढ़िया। और अगर हाई प्रेशर है, अब सोचो हाई प्रेशर है तो टेम्परेचर का क्या मतलब? आदर्श गैस समीकरण पे चलिए, पीवी बराबर एमआरटी। अच्छा, जो उसका आयतन है वो तो कभी नहीं बदलेगा, क्योंकि बॉयलर जब आपने एक बार बना दिया तो बना दिया, उसका आयतन नहीं बदलेगा, यानी आयतन निश्चित होता है इस केस में। तो कौन सी प्रोसेस होती है बच्चे? ये सम आयतनिक प्रोसेस होती है। क्या रखेंगे? सम आयतनिक प्रोसेस। कोई आपसे पूछ ले, यानी कांस्टेंट वॉल्यूम की प्रोसेस होती है, आइसोकोरिक इसको बोलते हैं। तो अगर आयतन को करोगे तो P directly proportional to T आएगा, अर्थात जितना आप प्रेशर बढ़ाओगे उतना ही उसका टेम्परेचर भी बढ़ता चला जाएगा। यानी किसी भी चीज के जो मॉलिक्यूल्स अगर कंप्रेसिबल हैं, अगर वो दब सकते हैं, तो उनको दबाने पर, उनको दबाने पर उनका तापमान लगातार बढ़ता चला जाएगा। तो लगातार तापमान बढ़ने का कारण क्या होता है? बॉयलर के अंदर का उच्च दाब। मैं उम्मीद करूंगा बहुत अच्छे से आपको ये चीजें समझ आ रही होंगी। नेक्स्ट एक बार बताएंगे क्या क्वेश्चंस में आपको कुछ नया मिल रहा है? जल्दी से, अगर नया मिल रहा है तो थोड़ा बहुत भी तो एक बार थम्स अप करेंगे। अगर आपको कुछ नया सीखने को मिल रहा है या बहुत ऐसी चीजें जो आपने पहले बस पढ़ रखी थी, आज आपको थोड़ा सा उनके बारे में डिटेल्स भी मिल रही है, जिससे याद रखने में आपको आसानी होगी। तो क्या क्वेश्चन है कि शीतकाल में हैंडपंप का पानी गर्म होता है। जनरली आपने देखा होगा कि सर्दियों में जो हैंडपंप से पानी निकलता है ना, उससे भाप सी उड़ती रहती है, वेपर उड़ती रहती है, है ना। और आपको जब आप उसे नहाते हैं तो बड़ा कंफर्टेबल फील होता है, क्योंकि आसपास के टेम्परेचर कम होता है और उसका ज्यादा होता है। बताएंगे एक बार इसका क्या रीजन है? क्योंकि शीतकाल में हमारा शरीर ठंडा होता है, अतः जल गर्म प्रतीत होता है। देखो प्रतीत होने का क्या मतलब है भाई, है शरीर के ठंडा होने से जल क्यों गर्म प्रतीत होगा? मान लो अगर शरीर ठंडा है तो कटोरी का पानी थोड़े ना अपने आप ठंडा लगने लगेगा हमें, वो तो जैसा होगा वैसा लगेगा ना। पृथ्वी के भीतर तापमान वायुमंडल के तापमान से अधिक होता है, यह बात बिल्कुल बेस्ट है कि inside the earth the temperature is greater, inside the earth the temperature is greater than that of atmosphere. Atmosphere के टेम्परेचर से अर्थ का टेम्परेचर ज्यादा होता है, तो वहां से जो पानी निकलता है उसका तापमान कैसा होता है? ज्यादा। नेक्स्ट, आसान था, इसका आंसर करेंगे बच्चे सभी, दिख तो रहा होगा ना। जलप्रपात के अध स्थल पर जल का तापमान ऊपर की अपेक्षा अधिक होने का क्या कारण है? The reason for the water temperature on the waterfall of waterfall is higher than that. बताएंगे एक बार। अधर स्थल पर जल का तापमान, अधर स्थल पर जल का तापमान ऊपर की अपेक्षा अधिक होने का क्या कारण होता है? बताइएगा। मतलब अधर स्थल मतलब नीचे, नीचे का जो टेम्परेचर होता है वो थोड़ा सा ज्यादा होता है, नीचे का टेम्परेचर ज्यादा होता है। क्यों ज्यादा होता है? एक बार सभी जल्दी से आंसर करेंगे। 19 क्वेश्चन का आंसर सॉरी ट्वेंटी का, ट्वेंटी का आंसर कर रहे हैं बच्चे ए, क्योंकि जल की स्थितिज ऊर्जा अधिक होती है। अरे अधिस्थल पर जल की स्थितिज ऊर्जा कैसे अधिक होगी, ध्यान से सोचिए। अरे अधिस्थल तो सबसे नीचे का पॉइंट है ना, यहां तो स्थितिज ऊर्जा जीरो हो गई, स्थितिज ऊर्जा क्या हो गई, जीरो हो चुकी है, ठीक है। चलिए सी या डी, बहुत बढ़िया उज्जवल, ये आंसर पेपर में ऐसे ही भरियाना, दो गोले भर के आ जाना, सी या डी, बहुत सही है। देखो क्या होता है कि जब आपका पानी गिरता है, जब आपका पानी गिरता है तो उसके पास कौन सी एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी। तो सारी काइनेटिक एनर्जी किसमें बदलती रहेगी, हीट एनर्जी में बदलती रहेगी, ऊष्मीय ऊर्जा में बदलती रहेगी। और इसका टेम्परेचर क्या होगा, इसका टेम्परेचर लगातार बढ़ता जाएगा, यानी काइनेटिक एनर्जी ऊष्मीय ऊर्जा में बढ़ेगी, ऊष्मा इसको मिलेगी, टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा। तो गिर रहे जल की गतिज ऊर्जा किसमें बदल जाती है, ऊष्मा में बदल जाती है। 50% उज्जवल का आंसर बिल्कुल ठीक था, ठीक है, C, very good. Divya Chauhan, SSC aspirants, Ujjwal, Deepak, Meena, Shyam chair, Kavita Bhati, बहुत बढ़िया आप लोगों का आंसर है, बिल्कुल बेहतरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे। The water leaning point is, पानी का हिमांक बिंदु। अब ये तो सबको पता है कि पानी का हिमांक बिंदु जीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है, लेकिन उसको फॉरेनहाइट में कैसे बदलें? फॉरेनहाइट में बदलने के लिए मैंने आपको फॉर्मूला बताया है F minus thirty two upon nine equals to C by five. तो जरा देखें, अगर डिग्री सेंटीग्रेड पर कोई चीज जीरो है, क्योंकि हिमांक बिंदु डिग्री सेंटीग्रेड में कितना होता है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, तो F minus thirty two equals to कितना हो जाएगा, नाइन बाई फाइव हो जाएगा। ये जीरो हो जाएगा, सब कुछ जीरो हो जाएगा, तो कितना आंसर आ जाएगा डायरेक्टली यहाँ F equals to thirty two degree Fahrenheit. तो कितना हो जाएगा, थर्टी टू डिग्री फारेनहाइट। बिल्कुल मत रटिए, हर चीज को खतरनाक तरीके से मत रट लीजिए, ये कोई रटने की जरूरत ही नहीं है। अगर आपको फॉर्मूला आता है तो आपको पता होगा आराम से। अब बताएंगे जरा, अगर हम कहें कि पानी के उबलने का बिंदु फॉरेनहाइट में कितना है, कैलकुलेट करके बताइए एक बार। बिल्कुल रटने की कोई जरूरत है नहीं। आप क्या करेंगे, बस यहां कितना रख देंगे, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड रख देंगे। यहां बीस हो जाएगा, यहां एक सौ अस्सी हो जाएगा, और एक सौ अस्सी में बत्तीस जुड़ेंगे तो दो सौ बारह हो जाएगा। यानी फॉरेनहाइट में कितना हो जाएगा, दो सौ बारह आपका टेम्परेचर हो जाएगा उबलने वाला। ठीक है, तो बिल्कुल कोई आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। और हमारे राहुल चौधरी पराठे वाले आ चुके हैं, बहुत बहुत स्वागत है राहुल चौधरी जी आपका पराठे वालों का। बताइए आज आपकी चाहत क्या है, क्या लाएं आपके लिए, पराठे, बिरयानी, मछली, झींगा, चींटी, क्या चाहते हैं आज आप नाश्ते में, बताएंगे मुझे। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे। ये पता नहीं यार आदमी ने हमें क्या ही बना दिया, ये सो के उठते ही एकदम फोन पे भगता होगा, है ना, कि करूं करूं मास्टर को पूछूं कहां क्या कर रहा है, पराठे मंगाऊं, ये सब करता होगा। राहुल चौधरी, कल की शायरी अच्छी बनाई थी आपने। चलो राहुल जी बहुत बहुत धन्यवाद। आज पोहे मंगा रहा है। परम शून्य दाब की प्राप्ति होती है, बताइए परम शून्य दाब की प्राप्ति कब होती है? वो यार यहाँ हमें कुछ खुद नहीं मिलता, वो पोहे मंगाता है हमसे, बताओ।
बताएंगे बच्चे एक बार, परम शून्य, परम शून्य दाब की प्राप्ति कब होती है? परम शून्य दाब की प्राप्ति, मैं उम्मीद करूंगा इसमें आप बिल्कुल बिलख जाएंगे, बिल्कुल बिलख जाएंगे, रो जाएंगे इस आन-, इसका आंसर करने में। जैसा कि मैंने देखा बहुत शानदार आप आंसर कर रहे हैं सी, जो कि बिल्कुल गलत है। देखो परम शून्य दाब की प्राप्ति कब होती है, वो ताप नहीं कह रहा है बच्चे, दाब कह रहा है, दाब, दाब, ध्यान से सुनिएगा, दाब है। क्वेश्चन में ताप नहीं है, दाब है। तो बच्चे दाब की प्राप्ति कब होती है? जब मॉलिक्यूलर मोमेंटम जीरो हो जाता है। जब सिस्टम का मॉलिक्यूलर मोमेंटम जीरो हो जाता है, यानी कि जो आणविक संवेग है वो कैसा हो जाए, बिल्कुल जीरो हो जाए, तो क्या हो जाता है उनका जो मॉलिक्यूलर मोमेंटम, पता है क्या होता है, जैसे मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके अंदर कुछ आंतरिक ऊर्जा है, इंटरनल एनर्जी, जिसकी वजह से वो जिंदा हैं। यानी जैसे हमारे अंदर आत्मा है, उनके अंदर मोमेंटम है, संवेग है। मैंने कहा था संवेग बहुत पावरफुल टर्म है और वो है। मॉलिक्यूलर मोमेंटम अगर जीरो हो, यानी आत्मा उनकी जीरो हो गई, तो कहां पहुंच जाएंगे, परम शून्य दाब की प्राप्ति उनको हो जाएगी। अर्थात जैसे आदमी को मोक्ष की प्राप्ति होती है वैसे ही इनको परम शून्य दाब की प्राप्ति हो जाती है। तो कौन सा बेस्ट ऑप्शन होगा? ए। ताप नहीं है, आंखें बंद मत रखा करो, ठीक है, सुबह सुबह उठ के थोड़ा सा मुंह पे पानी मार लिया करो, बिल्कुल आंखें बंद करके आंसर करते हो। 23, at which temperature can be present in both water. ये आप खुद करना, ये सब आसान क्वेश्चंस हैं, आसान क्वेश्चंस मैं नहीं करवा रहा हूं जो मैंने पीछे करवा दिए होंगे, ये भी आप खुद से कर, कर सकते हैं बच्चे। मैं बेस्ट, बेस्ट वाले क्वेश्चन करवा देता हूं। इसका आंसर करेंगे 25 का, वो दोनों कर लेंगे, खाली टेम्परेचर चेंज करना था। अगर टेम्परेचर पूछे तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड में और जीरो डिग्री केल्विन में, ठीक है, zero degree kelvin absolute temperature होता है और उसे प्राप्त भी कभी नहीं किया जा सकता है, यह भी बात बिल्कुल फैक्ट है। बताएंगे सभी इसका आंसर बच्चे क्या होगा? गर्मी सीधे से संदर्भित नहीं होती है। बताएंगे गर्मी, देखो मैं बता देता हूं, गर्मी सीधे सीधे थर्मल ऊर्जा के मापन से संबंधित नहीं होती है, ठीक है। Measurement of the thermal energy direct ये नहीं होता कि गर्मी का मतलब ये नहीं होता कि आपने उसकी थर्मल एनर्जी को मेजर कर लिया, है ना, कि आपने उसकी थर्मल एनर्जी को अगर मेजर कर लिया तो ऐसा नहीं होगा कि वो डायरेक्टली क्या हो जाएगी, उसकी गर्मी हो जाएगी। देखो गर्मी एक अलग चीज है, थर्मल एनर्जी एक अलग चीज है, ठीक है। तो बहुत सारी चीजें इसमें इन्वॉल्व होंगी। राहुल कह रहे हैं आपकी इंग्लिश भी अच्छी है सर, कोई बात नहीं राहुल, ये लोग, ये मेरा जो गुण है ना, गुण, ये कुछ लोगों को समझने में अभी बड़ी देर लगेगी। आओ अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं मुझे, ठीक है। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, मैं पोहा ले आऊंगा, तुमने मेरी तारीफ करी। The zero law of thermodynamics suggest that, बताएंगे, कल मैंने आपको जीरोथ लॉ बताया था, ऊष्मागतिकी का शून्यवां नियम मैंने आपको कल बताया था, एक बार जल्दी से मुझे बताएंगे क्या है। क्वेश्चन को मत छुड़वाया करो गुरुजी, उन्हें हम नहीं कर पाते हैं। राहुल यादव, आपको अगर अंग्रेजी में कमी निकालने से कमी मिले तब तो आप कर पाएंगे। बच्चे मैंने बोला हुआ है कि अगर आपका कोई भी डाउट होता है, आप देखो पहले तो जो मैं छुड़वाता हूं वो वो क्वेश्चन होते हैं जो मैंने पहले करवा दिए हैं, पहली बात तो। दूसरा, वो बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं, अगर सब मैं करवा दूंगा तो तुम क्या प्रैक्टिस करोगे। तीसरी बात, अगर आपसे नहीं होते हैं तो मैंने कमेंट सेक्शन में डाला है, मैंने कमेंट सेक्शन में डाला है कि आप, मैंने कहा है कि कमेंट सेक्शन में डाल दिया करो। चौथी बात, मैंने कहा कमेंट भी मैं ना पढ़ रहा हूं, अगली क्लास की अगली क्लास में डाल दिया करो। इन चारों बातों में से कुछ भी आप नहीं करोगे, बस आपको पांचवी बात आती है कि मास्टर की इंग्लिश बेकार है, ठीक है। चलो तो थोड़ा बहुत तुम भी काम करो यार, खुद भी एक, एक दो क्वेश्चन छुड़वा दिए जाते हैं तो उनको खुद भी किया करो। वो वो क्वेश्चन होते हैं जो आसान है या जो मैंने करवा दिए हैं। ऊष्मागतिकी का शून्यवां नियम यह बताता है कि जब दो प्रणालियां संतुलन में हैं, ए बी सी, ये ऑप्शन पूरा एक ही है बच्चे, है ना, ये ऑप्शन पूरा एक है। क्या ऑप्शन है कि जब दो प्रणालियां तीसरी प्रणाली के साथ ऊष्मा संतुलन में हैं तो वो एक दूसरे के साथ ऊष्मा संतुलन में होंगी। बिल्कुल, देखिए थर्मोडायनेमिक का जीरोथ लॉ क्या कहता है, if there are three bodies and, अगर एक, अगर तीन वस्तुएं हैं और दो एक दूसरे के साथ संतुलन में हैं, and two are maintaining thermal equilibrium, then another body is also in, also within thermal equilibrium with both. यानी कुछ नहीं समझ में आया, अब राहुल यादव को भी कुछ समझ में नहीं आया होगा। दो वस्तुएं हैं, अगर उनके अगर वो आपस में संतुलन में हैं तीसरी बॉडी के साथ, तो वो खुद भी दोनों संतुलन में होंगी, और ये डी ऑप्शन करेक्ट इस बात की रिप्रेजेंटेशन देता है, ठीक है। चलो फिर मैं खतरनाक वाली इंग्लिश बोलनी शुरू कर दूंगा, मुझे भड़काओ मत। नेक्स्ट, फिर कहोगे कुछ समझ में नहीं आया, सर के ऊपर से गया। Which rule of the thermodynamics defines entropy? एक बार बताएंगे एंट्रोपी क्या होती है, पहले बच्चे समझ लो, अगर आप आंसर कर सकते हो तो कर देना। देखिए एंट्रोपी क्या होती है, एंट्रोपी होती है रैंडमनेस, एंट्रोपी होती है रैंडमनेस, है ना। रैंडमनेस क्या होता है कि जैसे मान लीजिए संसार में ना सब कुछ जैसे उथला बिखरा हुआ पड़ा है, तो जितना ज्यादा बिखरापन होगा उतना ज्यादा रैंडमनेस बढ़ेगी, और रैंडमनेस का मतलब उतनी ज्यादा एंट्रोपी बढ़ेगी। अर्थात जब कोई चीज अगर गर्म से ठंडी होगी तो देखिए क्या होता है कि जैसे गर्म से ठंडी हुई तो उसमें से कुछ ऊष्मा बाहर निकल गई, ऊष्मा बाहर निकल के कहां गई, यूनिवर्स में चली गई। आपकी बाइक टेम्परेचर, आपकी बाइक से जो धुआं निकलता है, हीट निकलती है, गैसेस निकलती हैं, वो सब कहां जा रही हैं, एटमॉस्फेयर में जा रही हैं। अर्थात जो संसार का तापमान है लगातार बढ़ता जा रहा है। इसी चीज को आप बोलते हो रैंडमनेस। क्या बोलते हो, रैंडमनेस बोलते हो। रैंडमनेस ही क्या होती है, एंट्रोपी होती है। तो एंट्रोपी हमें मिलती है सेकंड लॉ से। क्या, कौन से लॉ से मिलती है, याद रखना, एंट्रोपी आपको सेकंड लॉ से मिलती है। इससे ज्यादा जानने की इस बारे में कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिएगा, हाँ सौरभ जी निश्चिंत रहिए, मैं बिल्कुल इंग्लिश हिंदी बोलूंगा। अगर मैं इंग्लिश बोलूंगा तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, आपकी समझ में कुछ आएगा ही नहीं, ठीक है। अच्छा मुझे बताएंगे आप एक बार कि थर्मोडायनेमिक्स का द्वितीय नियम क्या होता है, थर्मोडायनेमिक्स का सेकंड लॉ क्या होता है। देखिए जीरोथ लॉ कर लिया हमने, फर्स्ट लॉ कर लिया, सेकंड लॉ आप एक बार देखेंगे थर्मोडायनेमिक्स का। देखो बच्चे फर्स्ट लॉ में मैंने आपको क्या बताया, फर्स्ट लॉ में बताता है कि डी क्यू बराबर D U plus D W, यानी कि किसी भी निकाय में, किसी भी निकाय में कुल ऊष्मा का जो योग होता है वो उसकी आंतरिक ऊर्जा तथा उसके कार्य के बराबर होता है। ये था किसका लॉ, ये फर्स्ट लॉ था। डी यू क्या है मैं फिर से बता देता हूं एक बार, इंटरनल एनर्जी। क्या है बच्चे, इंटरनल एनर्जी यानी आंतरिक ऊर्जा, ठीक है। ये हो गई आपकी आंतरिक ऊर्जा। तो इंटरनल एनर्जी यानी आंतरिक ऊर्जा है। अब आप देखिएगा एक बार, ऊष्मा का पूर्ण रूप से ऊर्जा में परिवर्तन नहीं हो सकता है। हाँ उज्जवल, बिल्कुल आप करीब करीब नजदीक हैं। बाकी एक क्लैरिटी मैं आपको देता हूं, देखना आपको बहुत अच्छे से समझ में आएंगी चीजें। ये हो गया पहला नियम। अब दूसरा नियम क्या कहता है, देखिए पहले नियम ने क्या बताया कि ऊष्मा ना कार्य में बदली जा रही है। यही तो बता रहा है कि अगर आप किसी चीज को रोटेट करते हो, पानी को मान लो आप मंथन कर रहे थे वहां, तो वहां पे ऊष्मा किसमें बदल, कार्य आपका ऊष्मा में बदल गया था, ठीक बात है। अब देखो दो बातें होती हैं, एक बात कि आप क्या करो, आप ऊष्मा, क्यू फॉर ऊष्मा होता है, ऊष्मा को कार्य में बदलो, या दूसरी बात होती है आप कार्य से ऊष्मा बनाओ, ठीक है। आप दोनों से कुछ भी कर सकते हो। जैसे मान लीजिए ऊष्मा है, मैंने आपको स्टीम इंजन का वो दिया था एग्जांपल, टरबाइन पे डालोगे कार्य मिल जाएगा, और यहां पे आप जब रोटेट कर रहे हो तो कार्य को किसमें बदल रहे हो, ऊष्मा में, ठीक है। अब देखिएगा ये जो होती है, ये होती है ऊष्मा होती है आपकी लो ग्रेड एनर्जी। मैं ऐसी चीज बता रहा हूं बच्चे, किसी बुक में कहीं आपको नहीं मिलेगी। Low grade energy, low grade energy का मतलब होता है निम्न स्तर की ऊर्जा। क्यों होती है बताऊंगा, निम्न स्तर की ऊर्जा, ठीक है, निम्न स्तर की ऊर्जा। और जो वर्क होता है, वर्क होता है बच्चे आपका हाई ग्रेड एनर्जी। क्या होता है, high grade energy. High grade energy होती है उच्च स्तर की ऊष्मा, उच्च स्तर की ऊर्जा, उच्च स्तर की ऊर्जा। क्यों कहा जाता है ना ऐसा? क्योंकि देखिए उच्च स्तर की ऊर्जा इसलिए कहा जाता है, जब आप टरबाइन, जब आप पानी को टरबाइन पे गिराओगे, जब आप पानी को टरबाइन पे गिराओगे तो सारा सारा जो ऊष्मा है वो कार्य में बदली जा सकती है, ठीक है। सारी सारी ऊष्मा कार्य, सॉरी, सारी सारी ऊष्मा कार्य में नहीं बदली जा सकती है, क्योंकि जो भाप होगी, जब मान लो गर्म चीज जाके टरबाइन पे पड़ेगी तो टरबाइन की कुछ दूरी होगी और भाप रास्ते में उड़ती रहेगी, यानी उसका लॉस हो जाएगा। लेकिन जितना आपने मांसपेशियों से कार्य किया था, जितना आपने मांसपेशियों से कार्य किया था उसका कोई लॉस नहीं हुआ। बताइए कहीं लॉस हुआ क्या भाई? ऐसा तो नहीं है कि आप दोनों हाथ चला रहे हो तो तीसरी उंगली कहीं और इधर उधर भग रही है, ऐसे भग रही है, ऐसा नहीं होगा। यानी अगर आप कार्य को पूरी तरह से ऊष्मा में बदलना चाहें तो वो संभव है, लेकिन अगर आप ऊष्मा को पूरी तरह से कार्य में बदलना चाहें तो वो संभव नहीं है। अर्थात हमें क्या बताई जाती है दिशा, किसकी? ऊर्जा के रूपांतरण की। तो ऊर्जा का ये द्वितीय नियम जो कहता है ये यही बता है, बताता है ऊर्जा के रूपांतरण की दिशा, ठीक है। क्या बताता है बच्चे? ऊर्जा के रूपांतरण की दिशा, कि ऊर्जा किधर साइड से किधर कन्वर्ट हो सकती है। अर्थात जो लो ग्रेड एनर्जी है उसको हाई ग्रेड एनर्जी में नहीं बदल सकते हो, लेकिन हाई ग्रेड एनर्जी को लो ग्रेड एनर्जी में कंप्लीटली बदल सकते हो। बोलो आई आपको समझ में? समझ में आई आपको? देखो राहुल कह रहे हैं मट्ठा का लॉस होता है, बाहर निकलकर गिरता है। राहुल अभी तक मुझे लग ही रहा था, लेकिन अब सच में मुझे पता लग गया है कि आप किसी पक्का किसी अन्य ग्रह के प्राणी हैं। कैसी बात कर रहे हैं यार, मट्ठा का लॉस होता है। पकड़ के बैठ जाओ उस मट्ठा को ही, पेपर वेपर देने मत जाना। अगर मम्मी मट्ठा चला रही हो और आपका पेपर हो तो पे, पेन और एडमिट कार्ड लेकर हाथ में बैठ जाना, ऐसे ऐसे खड़े रहना जब तक मट्ठा पूरी नहीं चल जाएगी, पूरा लॉस खत्म नहीं हो जाएगा, हम नहीं जाएंगे। बचाते रहो बच्चे मट्ठा कोई, वहां दूसरी मट्ठा चली जा रही है, है ना। ना कोई शादी करेगा ना कुछ होगा, सब जिंदगी खराब हो जाएगी, तुम मट्ठा के लॉस को ही बचाते रहो, ठीक है भाई।
बताइए, क्या आपको यह समझ में आया कि ऊर्जा का सेकंड नियम क्या होता है? तो हमने जीरोथ लॉ भी कर लिया, फर्स्ट लॉ भी कर लिया और सेकंड लॉ भी कर लिया। अब सुनो, सेकंड लॉ से क्या मिलती है हमें? एंट्रोपी। एंट्रोपी कहां से परिभाषित होती है? एंट्रोपी मैंने आपको बताया सेकंड लॉ से परिभाषित होती है। एक चीज और होती है, एक टर्म जो बताना बहुत जरूरी है, जैसे एंट्रोपी होती है वैसे ही एक टर्म होती है इंथैल्पी। क्या होती है? इंथैल्पी, है ना। एंट्रोपी क्या बताई मैंने? सिस्टम की रैंडमनेस। जितना ज्यादा सिस्टम में रैंडमनेस होगी, जितना ज्यादा सिस्टम बिखरा उथला होगा, उतनी ज्यादा उसके ऊर्जा के लॉसेज होंगे। जैसे आप देखिए, कभी-कभी जब आपका माइंड बिल्कुल शांत होता है, देखो जो भी चीजें हैं ना फिजिक्स की, उनको आप बिल्कुल बखूबी, यानी फिजिक्स होती है नेचुरल, प्राकृतिक चीजें जो इस संसार की ऊर्जा ने बनाई हैं, उनको आप अपनी जिंदगी में बहुत आराम से प्रैक्टिकली देख सकते हो। जैसे कभी आपका जब माइंड स्थिर होता है तो कितना बढ़िया मन लगता है पढ़ने में, लेकिन जब दिमाग में सौ तरह की बातें चलती होती हैं, यार सिलेक्शन नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, नंबर देगी कि नहीं, यस बोलेगी कि नहीं, तो दिमाग में बड़ा उथल पुथल होता है, है कि नहीं है? अर्थात अगर सिस्टम में रैंडमनेस है तो लॉसेस बहुत ज्यादा होते हैं। टाइम लगाओगे चार घंटे का, पढ़ाई होगी आधा घंटे की। बट अगर सिस्टम आपका दिमाग बिल्कुल कंसंट्रेटेड है, फोकस है, तो क्या होता है कि आपके अंदर रैंडमनेस कम है, एंट्रोपी आपकी कम है। हमारे अंदर भी एंट्रोपी होती है। चलिएगा, तो दूसरी चीज होती है इंथैल्पी। इंथैल्पी होता है ऊर्जा की माप, ऊर्जा की माप, मेजरमेंट ऑफ द एनर्जी की कितने अंदर आपके एनर्जी है, कितने ज्यादा आप एनर्जेटिक हो, ये बात आपको किससे पता लगती है? इंथैल्पी से पता लगती है। ठीक है, तो इंथैल्पी होती है ऊर्जा की माप, एंट्रोपी होती है ऊर्जा में होने वाली हानि की माप। आप ऐसे दोनों को समझ सकते हैं। तो ठीक है, मैं उम्मीद करूंगा आपको आज बहुत ढेर सारी चीजें नई सीखने को मिली होंगी जिनको आपने पहले रटा होगा। अच्छे तरीके से हमने second law, first law, zeroth law को कंप्लीट किया, उनके कुछ एग्जांपल्स कंप्लीट किए और फिर हमने हीट और टेम्परेचर के बारे में भी बहुत अच्छे से जाना। तो ऊष्मागतिकी, तापमान एवं ऊष्मा, ये वाला टॉपिक आपका फिनिश हो चुका है। मिलते हैं कल एक बहुत शानदार अच्छे नए टॉपिक के साथ। तब तक मैं आपसे उम्मीद करूंगा बच्चों बेहतरीन तरह से रिवीजन बनाए रखना, अच्छी संगति में रहना, अपना रिवीजन बहुत अच्छे से रखना, सोशल मीडिया से दूरी बना के रखना, ज्यादा से ज्यादा पढ़ाई को टाइम देना। आपको अपने सपनों को साकार करना है, अपने माँ बाप के सपनों को साकार करना है। मिलते हैं कल इसी समय बहुत अच्छी एनर्जी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, नमस्कार।